नमस्कार मित्रो यूटूब चैनल अपना वीडियो पार्क पर आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे संभिधान की भारत के संभिधान की भारत में कुछ लोगों ने जान बुझ कर बहुत सारे ब्रह्म संभिधान को लेकर के खड़े किये और कुछ रास्टी विचार के गठनों को लेकर के भी खड़े किये हैं अब हुमन कुछ लोग ऐसे लोग जिन्होंने खूद संभिधान का वर्षों तक विरोद किया वे लोग जब ये कहते हैं कि रास्टी स्वाइन से संभ संभिधान विरोदी है तो बड़ी हसी आती है संभ संभिधान का कितना संभान करता है यह सब वैसे तो हम भली भाती परचित हैं रास्टी प्रतीकों के लिए संभ के लोगों ने कितना बलिदान दिया है ये भी हम भली भाती परचित हैं देश में इस रास्ट में आस्था रखने वाला हर व्यक्ति हर संगठन अपने दे सुनवा देते हैं तो सुनिए सरसुचालग जी को यह राट रहे हैं कि इसको नकारने से सत्यकों नकारने जैसा होगा और हानी होगी कि और इसलिए अपने समिधान कारूं ने भी राष्ट्र की इस भावात्मक एकता पर बल दिया है और पथदर्शक तत्व दिया है कि शासन का रवय्या ऐसा रहेगा कि इस प्रकार की भावात्मक एकता जल्दी से जल्दी प्रस्था पित होगी हम लोगों की एकता साधने वाला भाव कौन सा है वही है प्राचिनकाल से चलती आई हुई हमारी संस्क्रदी भारत के प्रत्यक बच्चे को अपने संविदान के ये चार चाप्टर सब को बताने चाहिए डिटेल फिर कॉंस्टूशनल लाव पढ़ने वालों के लिए है लेकिन भारत के बच्चों को एकदम प्राइमरी मत पढ़ाओ सम्मझ में नहीं आएंगे लेकिन जो फॉर्मेट इस सब क्या है कैसे पड़ाना चाहिए क्यों को दर्मा है हम लोग साथ चले विविधा लोग लोग एकत्र रहे और भारत की उन्नतियों उसी समय भारत की उन्नति से विश्व को कष्टन हो ये मन में रखकर उस विश्वमिधान की रिचना की है और करने वाले सब हमारे उनके सामने क्या आधर्षते सम्मिधान में जो चित्रों उन्होंने करम से दिये है उन चित्रों में वोव्यक्त हो रहा है आधुनिक जीवन में हमारे प्रजातांत्रिक देश में हमने एक सम्मिधान का स्विकार किया तो स्विकार किया है तो क्या, वो सम्विधान भी हमारे लोगों ने तयार किया है, अपना सम्विधान अपने देश का consensus है, और इसलिए उस सम्विधान के अनुशासन का पालन करना, यह सब का कर्तव यह है, संगह इसको पहले से मानता है, स्वतंत्र भारत के सब प्रतिकों के अनुशासन में उसका पूर्ण संबान करके हम चलते हैं हमारा सम्मिधान भी ऐसा एक प्रतीक है शत्तकों के बाद हमको फिर से अपना जीवन अपने तंत्र से खड़ा करने का जो मोका मिला उस पर हमारे देश के मुर्धन्य लोगों ने विचारवान लोगों ने एकत्रित आकर विचार करके सम्मिधान को बनाया है वो ऐसे ही नहीं बना उसके एक-एक शब्द का बहुत खल हुआ है और उनको लेकर सर्वस अहमती उत्पन्न करने के पूर्ण प्रयास के बाद जो सम्मिधान के रूप में अपने पास आई उसकी एक प्रस्तावना है प्रियाम्बल है उसमें नागरिक करतव्य बताए है उसमें डारिक्टिव प्रिंसिपल्स है और उसमें नागरिक अधिकारगी है बाकी कानूल वगरे उसके आधार पर जो बने वो बदलते रहते हैं उस बदलने का प्रावधान उस सम्मिधान में वो चलते रहता उसके लिए फोरम है भारत की संसत उसके इंटरपिटेशन के लिए कोर्ट का मत लिया जाता है यह व्यवस्ता है उस व्यवस्ता में से चलेगा जैसा चलना है लेकिन यह जो चार बाते हैं और कुछ constitutional provisions वो हमारा consensus है उसको मान कर ही सब को चलना है सब को चलना चाहिए ऐसा हम मानते हैं हम वैसा चलते हैं मैं केवल प्रियांबल पड़ देता हूं वो ही दी पीपल अव इंडिया हविग सॉलम्ली रिजॉल्ट कॉंस्टिटूट इंडिया इंटो ए सावरीन सोशालिस्ट सेकुलर देमोकरिटिक रिपब्लिक यह सोशालिस्ट सेकुलर बात में आया पता है लेकिन अभी है तो उसको भी पड़ा है में ने अगे की और एक महत्व की बात है जिसको डॉक्टर अंबेटकर साब ने अपने सम्मिदान सभा के वाशन में कहा था सम्मिदान सभा में उन्होंने कहा था कि हमारे आपस के लड़ाई के कारण विदेशी जीते और हमको गुलाम बनाया मैं भाव बता रहा हूं शब्दों उनके है आप पड़ सकते है हमने बंदुभाव अभी अभी भी हम सवसत में बैठे परस पर विरोजी कैम्प में एक दूसरे की विरोजी बन कर यह तो तंतर की मजबूरी है लेकिन इन सब के बावजुद हम सब एक है ऐसा बंदुभाव उत्पन हमने नहीं किया तो फिर कौनसे दिन देखने पड़ेंगे बतानी सेकते हैं समाज जब तक सहयोग नहीं करता व्यवस्था येशस्वी नियोति केवल डॉक्टर अंबेडगर साहब ने कहा था कि सम्मिधान के द्वारा सबको आर्थिक स्वतंत्रता और राजनीतिक स्वतंत्रता का लाब हुआ है परंतु वो पूरा का पूरा मिले अमल में आये इसलि कि परिभाषा कर्मी है तो एक परिभाषा वो भी है कि सम्मिधाने साथ को बना हम सब लोग मैं जब हिंदू कहता हूं तो फिर से यह रिलिजन नहीं है किस पुजा के लोगे इसका सवाल में यह जो बड़ी बाते हैं वो सब भारतिया पंध्व संप्रदायों में ऐसी ही है सब पंध्व संप्रदायों अपनी शुरू होते हैं दुनिया के मूल में एक तक है